तो इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक जरूर से देखना, बिकॉज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को freefire के बिगेस्ट टॉप फाइव ऐसे मिस्टेक्स बताऊंगा जिसको आपको कभी भी यूज नहीं करने चाहिए। अगर आप ये मिस्टेक्स करते हो तो आपके साथ काफी पंगे क्रिएट हो सकते हैं। सो हे गाइस, मेरा नाम है हर्ष एंड आप देख रहे हो pro nation. लाइक एंड नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिखेगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे set. That's it, thank you. So let's start with number five and number five पे हमारी जो सबसे पहली मिस्टेक है, मतलब जो स्टार्ट हो रहा है, वो है गाइस ग्लिच फाइल। तो होता क्या है कि काफ़ी सारे प्लेयर्स ऐसे भी हैं जो गेम के अंदर ग्लिच फाइल यूज़ करते हैं, जिनको नहीं पता ग्लिच फाइल क्या होता है। अभी जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास जो कपड़े हैं सीजन टू का हिप हॉप का कैप है, इसके अलावा सीजन टू के शूज़ है, इसके अलावा पैंट है, इसके अलावा एक ओल्ड वाला यहाँ पे हमारा हीरोइक का टी शर्ट है। तो होता क्या है कि काफ़ी सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो अभी बिगिनर है या फिर हाफ टाइम से खेल रहे हैं, उनके पास ओल्ड हिप हॉप वाले लाइट पासेज नहीं है, तो वो क्या करते हैं, यूट्यूब पे सर्च करते हैं how to get season two elite pass something ये वो। तो वहां पर आपको देखने को मिल जाती है ग्लिच फाइल के थ्रू आप red criminal, purple criminal, green criminal, hip hop ये सब यूज कर सकते हो। तो वो चीज़ कभी भी नहीं करना इंस्टॉल, अदरवाइज आपकी आईडी बैन हो सकती है। तो इस वजह से गाइस कभी भी भूल कर भी गलती से भी अगर आपको यूट्यूब पर ऐसी कोई वीडियो दिखती है तो उसको इग्नोर करना, गलती से भी ये सब यूज़ नहीं करना। अगर आपके पास सच में हिप हॉप है तो ही यूज़ करो, अदरवाइज हिप हॉप पहनने से कुछ फायदा नहीं। अगर आपका गेम प्ले घटिया है तो घटिया ही रहेगा। इसलिए यार सबसे पहले गेम प्ले पे फोकस करो, ना कि कपड़ों पे। तो हिप हॉप हिप हॉप के चक्कर में यार कोई ग्लिच फाइल इंस्टॉल नहीं कर लेना। जैसे सफ़ेद भाई अपने वीडियोस में यूज़ करते हैं वैसे आपको यूज़ कभी भी नहीं करना है, ठीक है। इससे आपकी आईडी बैन हो सकती है। तो never use any glitch files in free fire account, आपकी आईडी बैन हो जाएगी। So now let's talk about number four and number four पे है हैकिंग। हैकिंग की अगर बात करें तो होता क्या है कि काफ़ी सारे लोग सफ़ेद भाई जैसी वीडियोस देखकर सोचते हैं कि हम भी ऐसा स्विच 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 मारे, जो पॉसिबल नहीं होता। तो ऐसे केस में वो लोग क्या करते हैं, वो लोग हैकिंग करने लग जाते हैं, मतलब बेसिकली हैक यूज़ करने लग जाते हैं। तो गाइस कभी भी अगर आपको यूट्यूब पे कोई ऐसी वीडियोस मिलती है जिसमें आपको एक डाटा दिया जाता है, एक फाइल वगैरह जिसके थ्रू आपका स्क्रिप्ट एक्टिवेट हो जाता है समथिंग, या हैकिंग वगैरह होती है, मतलब वो फाइल्स वगैरह इंस्टॉल कभी भी भूल कर भी नहीं करना। वो फाइल्स अगर आप अपने गेम के अंदर इंस्टॉल करते हो तो उससे आपका अकाउंट बहुत रिस्क पे रहता है, यहाँ तक कि केवल आपका नहीं आपके फ्रेंड का भी जिसके साथ आप खेलने वाले हो। तो इस वजह से दोनों की आईडीज बैन हो सकती है। तो गेम में रेड नंबर्स मारने के लिए हैक यूज ना करो, अपना गेम प्ले इंप्रूव कर लो। अभी जो गेम प्ले आप देख रहे हो ये मेरा ओरिजिनल गेम प्ले है, ना कि कोई हैक। तो रेड नंबर मारने के लिए भाई आपको जरूरत एक ही चीज की पड़ेगी, वो है स्किल्स। अगर आपके अंदर स्किल्स है तो आप कुछ भी कर सकते हो। So now let's talk about number three and number three is guys subscription. Subscription एक बहुत बड़ी फैक्ट एंड मिस्ट्री है, काफी सारे लोगों को नहीं पता होगा, बट ये पॉइंट आपको हमेशा अपने माइंड में बिठा कर रखनी है। सब्सक्रिप्शन से अगर मैं मतलब बात करता हूँ कभी भी कि लाइक सब्सक्रिप्शन में होता क्या है, तो मैं आपको सबसे पहले एक बात बताता हूँ। तो होता क्या है कि अभी कुछ टाइम पहले की बात है, ऑलमोस्ट एक साल पहले की बात है, काफ़ी टाइम हो गया कुछ नहीं। तो मेंबरशिप करके एक जो हमारा ऑप्शन है यहाँ पर सब्सक्रिप्शन करके यहाँ पे एक साल पहले गाइस गरेना ने एक चीज़ डाली। तो होता क्या है कि अगर आप यहाँ पे 159 का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो यहाँ पे सब्सक्राइब आता है, काफ़ी सारे लोग ये कर लेते हैं। इससे आपको 100 डायमंड इमीडिएटली मिल जाते हैं। इसके अलावा आपका जो सब्सक्रिप्शन है नेक्स्ट टाइम अगर आप करोगे तो ऑटोमेटिक वो मतलब वो परचेज हो जाएगा अगर आपके पे बैलेंस है, एंड वो चीज़ करता रहेगा। तो बट होता क्या है, सब्सक्रिप्शन या फिर वीकली मेंबरशिप बोले तो ये सात दिन का होता है, बट सब्सक्रिप्शन लेने पर कभी कभी ये नाइन डेज तक आपको मिल जाता है सब्सक्रिप्शन, ठीक है।
और काफ़ी सारे लोग उस चीज़ को क्लेम कर लेते हैं, जो आपको क्लेम नहीं करना है, क्योंकि देखो सात दिन की मेंबरशिप है, अगर बाकी के आप तीन दिन क्लेम कर ले तो आपके गूगल प्ले बैलेंस में बैलेंस है ही नहीं, बट फिर भी वहाँ पे वीकली क्लेम का ऑप्शन आता है। तो अगर आप वो तीन दिन का क्लेम कर लोगे तो आपके अकाउंट पे टोटल ऑलमोस्ट मतलब कम से कम मान के चलो हज़ार, दो हज़ार डायमंड का रिस्ट्रिक्शन लग जाएगा, जिसके लिए आपको आठ सौ या फिर बारह सौ या सोलह सौ तक का टॉपअप मारना पड़ेगा, तब जाकर वो रिस्ट्रिक्शन हटेगा। अगर वो नहीं हटाओगे तो आपकी आईडी बैन हो जाएगी। तो कभी भी यहाँ पे वीकली मेंबरशिप खरीदो, सब्सक्रिप्शन तभी लेना जब आपके गूगल प्ले बैलेंस में एक्स्ट्रा अमाउंट हो, ठीक है। So now guys let's talk about number two, and number two is guys ID sharing. तो होता क्या है कि राइट नाउ नया सीजन आ ही चुका है, आपको पता होगा, काफ़ी सारे लोग मजदूरी में लग भी गए होंगे, जो कोई बुरी बात नहीं है, मतलब ऐसा आप लोग खेल सकते हो। <laughs> ये जस्ट एक क्रिंजी वर्ड है जो मैंने बोल दिया ऐसा, तो काफ़ी सारे लोग ऑफेंड हो जाते हैं, होना नहीं, ठीक है। तो मतलब बेसिकली मजदूरी कहने से मतलब है लाइक ग्लोबल पुशिंग। तो होता क्या है, काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि वो अपनी आईडी दो तीन लोगों को दे देते हैं, लाइक कुछ लड़कियां हैं जो अपने बॉयफ्रेंड को दे देते हैं, तो कुछ लड़के जो अपनी गर्लफ्रेंड्स को दे देते हैं, या फिर कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने खास दोस्त को दे देते हैं जो अभी अभी गेम में उनको मिला होगा, कुछ एक डेढ़ साल से जान रहे होंगे। तो भैया देखो, आपका जो दोस्त है, मित्र है, जो भी है <laughs> या फिर जो भी है व्हाटएवर, तो वो जो बंदा है ना या बंदी है, वो आपके साथ कभी भी लाइक स्कैम कर सकता है, मतलब आपकी आईडी का। तो आईडी शेयर ना ही करो रैंक पुशिंग के लिए। रैंक पुशिंग के लिए मैक्सिमम टाइम लोग आईडी शेयर कर देते हैं या फिर ऐसे कैजुअली भी देते हैं। तो इससे प्रॉब्लम यह है कि सपोज आपने अपने फ्रेंड को आईडी दे दी, एक दो तीन चार को दे दी, अगर ज़्यादा लोग को दे रखा है तब तो आपके साथ और ब्लॉक होने वाला है, क्योंकि एक भी फ्रेंड अगर आपके उस आईडी में हैक यूज़ कर लिया तो वो तो चलो एक बार हैक यूज़ करके लॉग आउट मार देगा। नेक्स्ट टाइम क्या होगा पता है, आप अपने मेन आईडी में खेल रहे हो, अगर आप एक आईफोन प्लेयर हो, आपकी आईफोन पे बैन लग जाएगा, यहाँ तक कि आपका डिवाइस बैन हो जाएगा, मतलब काफ़ी लफड़ा है भाई यहाँ पे। तो कभी भी भूल के भी किसी को भी आईडी शेयर मना करो। अगर आप आईडी शेयर करते हो तो ऐसे केस में भाई वो बंदे ने तो हैक यूज़ करके आपको रिस्क पे डाल दिया, इसके अलावा आपकी आईडीज और जिनके पास होंगे उनके भी डिवाइस बैन होने की संभावना है, मतलब चांसेस हैं फुल। तो इस वजह से आईडी शेयर ना करो। वो प्लेयर जो आपका फ्रेंड है जिसको आप हाल फिलहाल जान रहे हो, वो बंदा हैक यूज़ करके आपके लगा सकता है। इसके अलावा सेकंड थिंग इज दैट एक और प्रॉब्लम है आईडी शेयरिंग में, आप आईडी पासवर्ड किसी को दोगे और आपका वो अभी जस्ट रिसेंट बना हुआ दोस्त है ना, वो कभी भी आपकी आईडी मार के चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। मतलब लिटरली वो प्लेयर पे आप कैसे भरोसा कर सकते हो जिससे आप कभी रियल लाइफ में मिले नहीं, आप उसको आईडी क्या सोच के शेयर करते हो। तो आईडी शेयर करने से सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये भी होता है कि आपकी आईडी हैक हो सकती है। हैक मीन्स कि लाइक वो आईडी आपका लेके सरक लेगा और आपको मतलब कुछ पता ही नहीं चलेगा कि आपकी आईडी कब कहाँ चलेगी, पासवर्ड चेंज समथिंग ऐसा लफड़ा हो सकता है, तो मत करना आईडी शेयर। तो होप करता हूँ आपको गाइस ये मिस्टेक्स नहीं पता थे, ये वीडियो देखने के बाद पता चले तो वीडियो को याद से लाइक कर देना। I will see you in my next video, तब तक के लिए bye guys, love you all, bye.